पांग्या स्टोर में लीप आने के बाद आक्टरस प्रियांशी यादब की हुई एंट्री ने भाएंगी लीड कैरेक्टर टीवी सीरियल पांग्या स्टोर की कहानी कैरेक्टर शुरुआत से ही ओडियंस को काफी ज्यादे एंटेटेन करने में काम्याब रहे लेकिन जब कहानी में ओडियंस का इंट्रेस्ट खत्म हुआ तो मेकर्स ने इसे दिल्चस्प बनाने के लिए लंबा लीप भी लाया अब लंबे लीप के बाद कहानी पूरी तरह से बदलने वाली और शो में एंट्री होने वाली है अक्टरस प्रियांशी यादब की ये शोब जनरेशन लीप लेने जा रहा है जिसके बाद शो में प्रियांशी यादब नई लीड डोल निबाती हुई नजर आएंगी शो के मेकर्स ने हाल ही में जनरेशन लीप प्रोमो शेयर किया है इसमें देखा जा सकता है कि बड़ी हो चुकी नताशा के कैरेक्टर में परिवार में किसी ऐसे व्यक्ति के रूप में पेश किया गया तो पांड्या स्टोर की विरासत को आगे बढ़ाएंगे ऐसे में शो की नई जर्नी को देखना काफी ज्यादा दिल्चस और मज़ेदार होने वाला है शो में नताशा का कैरेक्टर निभाने के लिए रेड़ी आक्टरस प्रियांशी यादव कहती है मैं पांड्या स्टोर शो का हिस्सा बनने के लिए बेहद एक्साइटेड हूँ और साथ ही इसके लिए आभारी भी हूँ इस शो को फैंस ने खूब पसंद किया है और काफी तारीफे भी इस शो को मिली है उमीद है कि फैंस से उतना ही प्यार और अपना पन मुझे भी मिलेगा जो विरासत पीछे चूँच गई है उसे बनाये रखने के लिए मैं अपना बेस्टी दूंगी स्टार प्लस के साथ मेरा जुडाव खास है वहीं ऐसे पॉपुलर चानल में काम करना ऐसे लोगों के साथ काम करने का चांस मिलना पाकर मैं अपने आपको काफी लखी भी मानती हूँ अब शो में प्रियांशी को देखने का इंतजार हो रहा है आर्ट्रेस इस रोल को निभा कर बेहत खुश भी नज़र आ रही है बला आप आएंगे स्टोर में प्रियांशी आदव को लीड रोल में देखने के लिए हैं कितने ज्यादा एक्साइट हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं ऐसी है अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें